क्या जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे इंसानियत खत्म होती जा रही है दुनिया भर में सबसे पवित्र रिष्टा मा और बेटे का माना जाता है लेकिन आज के इस दौर में शायद इंसानियत मर चुकी है आज आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो आपके दिल को जहन्जोर कर रख देगी आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे की एक मा ऐसा कैसे कर सकती है तो चलिए शुरू करते हैं आठ जनवरी दो हजार चौबिस एक महिला गोवा के एक होटल से निकलती है और होटल स्टाफ से कहती है कि उसे कुछ काम के सिलसिले में बैंगलॉर जाना है टैक्सी चाहिए होटल के स्टाफ कहते हैं कि मैम आप फलाइट से चली जाएं टैक्सी काफी महगी मिलेगी महिला जोर दे कर कहती है कि नहीं मुझे टैक्सी से ही जाना है और पिर महिला सुबा सुबा टैक्सी से बैंगलॉर के लिए रवाना होती है अब असली कहानी यहां से शुरू होती है होटल के स्टाफ जब महीला की कमरे में सफाई के लिए गए तो उन्हें वहां तौलिये पर खून का धबा मिलता है होटल के स्टाफ को शक होता है कि वो पुलिस को मामले की जानकारी देते हैं पुलिस तुरंट मौके पर पहुंचती है और फिर जाच शुरू कर देती है इस दोरान होटल के स्टाफ पुलिस को बताते हैं कि महीला के लिए कैब उन्होंने ही बुख किया था पुलिस कैब ड्राइवर को फोन करती है और कहती है कहां हो ड्राइवर कहता है सर एक महिला सवारी को लेकर बैंगलॉर जा रहा हूँ पुलिस कहती है तुरंट गारी के साथ नजदी की ठाने पहुच जाओ उसके बाद ड्राइवर गारी सहित नजदी की ठाने पहुच जाता है और पुलिस से कहता है कि कैप की तलाशी लेनी है महीला जब तक कुछ समझ पाती, तब तक पुलिस गारी की तलाशी लेने लगती है. तलाशी के दौरां सूटकेस में लाश देखकर ड्राइवर के होश उर जाते हैं. सूटकेस में मासूम की लाश और लाश के साथ कातिल मा, ड्राइवर वहीं पर भिहोश हो जाता है. पुलिस की जाच में पता चलता है कि बैंगलोर से गुवा घूमने आई एक स्टार्टप कमपनी की CEO ने होटल के रूम में अपने चार साल के बेटे को मौत के घाच उतार दिया है महीला वारदात को अंजान देने के बाद चुप चाप लाश के साथ मौके से फरार हो जाती लेकिन एक छोटी सी चूप के चकर में वो पुलिस के हथे चड़ गई फिलहाल अदालत ने इस महीला को छे दिन की पुलिस रिमाइंड पर भेज दिया है इस पूरे साज़िश का पता लगाने में होटल के स्टाफ और कैब डराइवर ने एहम भूमी का निवाई जिस सूजबूच से उन्होंने तत्परता दिखाई चारों तरफ इनकी तारीख की जा रही है फिलहाल पूरे मामले की बारीकी से जाच की जा रही है लेकिन सवाल ये उता है कि आखिर एक मा का दिल कैसे गवारा कर सकता है कि वो अपने चार साल के बच्चे को मौत के घाट उतार दे आप क्या सोचते हैं इस पूरे मामले पर हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले मिलते हैं फिर अगले वीडियो में शुक्रिया